हरि रूठे गुरु ठौर है, गुरु रूठे नहीं है ठौर। यानी ईश्वर रूठ जाए तो गुरु है, लेकिन गुरु रूठ जाए तो कोई नहीं है। जीवन में सबसे बड़ा स्थान गुरु का होता है। जिसके जीवन में गुरु ना हो वह कितना भी बड़ा धनवान हो, कीर्तिवान हो, उसके जीवन में पूर्ण रूप से सवेरा नहीं हो पाता है। वास्तविक जीवन का आरंभ तो जीवन में गुरु के पदार्पण के बाद ही होता है। आप कोई भी पूजा अर्चना करते हैं, विशेष सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं, तो आपको गुरु दीक्षा प्राप्त करना जरूरी है। जीवन में गुरु का होना जीवन की सार्थकता के लिए अति आवश्यक है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम तक ने महर्षि विश्वामित्र को गुरु बनाया था, तो वहीं संत कबीरदास जी ने रामानंद को, स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण परमहंस को अपना गुरु बनाया। गुरु ज्ञान भी देते हैं, शिक्षा भी देते हैं और दीक्षा भी देते हैं। आप भी 3 जुलाई गुरु पूर्णिमा पर गुरु दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं और आप मुझसे उसी दिन 1 मिनट के लिए टेलीफोन पर, वीडियो कॉल पर बात भी कर सकते हैं। इसके लिए दिए गए नंबर पर संपर्क करके दीक्षा के लिए पूरी जानकारी आप प्राप्त कर लीजिए, क्योंकि गुरु कीजिए 10 पांचा, जब तक मिले न सांचा, शीस कटाए गुरु मिले तो भी सस्ता जान। आपको और आपके परिवार को गुरु पूर्णिमा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अगर समस्या शब्द बना है तो समाधान शब्द भी बना है। बाहर बरसात हो रही है, आप छाता खोलते हैं तो बरसात थोड़ी बंद होती है, लेकिन आप नहीं भीगते हैं, यानी आपने उस समस्या का समाधान खोजा। वैसे ही अपनी जिंदगी में, रोजमर्रा की जिंदगी में छोटी बड़ी समस्या आती रहती है। ये मनुष्य जीवन का एक हिस्सा है, लेकिन समस्या को कभी भी बढ़ने मत दीजिए और उसे सॉल्व करने के बजाय जड़ से खत्म कर दीजिए, ताकि अगली बार वो समस्या वापस उभर कर ना आ पाए। यही आज आपके लिए सफलता का गुरु मंत्र बनेगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 28 जून बुधवार आज का राशिफल। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, इस वक्त मैं अपने यूएस और यूके की यात्रा पर हूं। आज 28 जून मैं सैन फ्रांसिस्को में हूं और कल से 4 दिन तक मैं लंदन यूके रहूंगा। 29, 30 जून और 1 और 2 जुलाई को लंदन रहूंगा। वहां से लौटने के बाद 8 और 28 जुलाई को मुंबई, 9 जुलाई नागपुर, 15 जुलाई गुड़गांव गुरुग्राम, 16 जुलाई देहरादून, 22 जुलाई दिल्ली, 23 जुलाई कोलकाता, 29 जुलाई सूरत बड़ौदा और 30 जुलाई को अहमदाबाद रहूंगा। आप यहां रहते हैं तो मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, राशिफल को जानने से पहले जान लीजिए आज का गुरु मंत्र। श्री गणेश जी को प्रसन्न करिए, रिद्धि सिद्धि के दाता हैं। प्रिय साथियों, आज गणेश जी की विधिवत पूजा अर्चना करें, उन्हें हरे मूंग अर्पित कर घी और गुड़ का भोग लगाएं। फिर इदम अक्षतम ओम गंग गणपते नमः मंत्र का 3 बार जाप करें। उसके बाद चावल अर्पित करें और श्री गणेश अथर्वशीर्ष का पाठ कर सकते हैं या उसे सुन लें तो श्रेष्ठ दिन बन जाएगा।
अगर आज आपका जन्मदिन, मैरिज एनिवर्सरी या फिर कोई स्पेशल डे है तो आज गौरी पुत्र श्री गणेश जी को पाँच मोदक यानी लड्डू, ग्यारह दूर्वा अर्पित कर गणेश चालीसा का पाठ करें। सपरिवार किसी गौशाला, अनाथ आश्रम या फिर जो कुष्ठ आश्रम है, वृद्धाश्रम है, वहाँ पर जाकर आप श्रम दान भी कर सकते हैं, उनके जरूरत की चीजें उन्हें डोनेट करिए। चंद सेकंड आप लोगों को लूँगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। आज पूरे दिन दशमी रहेगी और आज दोपहर में चार बजकर एक मिनट तक चित्रा नक्षत्र, फिर स्वाति नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले कल की तरह वाशी, आनंदी, सुनफा योग और बुधादित्य योग के साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन दो नए राजयोग बन रहे, परिध योग और शिव योग। अगर आपकी राशि वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग का लाभ मिलेगा। वहीं चंद्रमा और केतु का आज ग्रहण दोष आपको अशांत रख सकता है। चंद्रमा आज तुला राशि में रहेंगे। आज के दिन अगर आप किसी शुभ और मांगलिक कार्य के लिए शुभ समय की तलाश में हैं, दो बार मिलेंगे। सुबह सात से नौ लाभ और अमृत का चौघड़िया है। शाम को सवा पांच से सवा छह तक लाभ का चौघड़िया है। कोशिश करिएगा दोपहर को बारह से डेढ़ बजे तक राहुकाल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाएँ। आइए राशिफल की शुरुआत मेष राशि से करते हैं। शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर, वरना लव पार्टनर वो भी नहीं है तो दोस्तों के साथ आज ज्यादा से ज्यादा वक्त गुजारिए। वर्क प्लेस पर काम को पूरा करने के लिए मेहनत का नहीं बल्कि बुद्धि का प्रयोग करिए। बुध आदित्य, परिध और शिवयोग के बनने से जो लोग अपने बिजनेस में इंटरेस्ट लेंगे उनका लाभ बढ़ जाएगा। प्रेम प्रसंग में रहने वाले युवाओं को प्रेमिका या प्रेमी से आज एक सरप्राइज गिफ्ट मिल सकता है। काफी प्रयासों के बाद आपको आज खुशी की खबर मिल सकती है। फैमिली के प्रति रेस्पॉन्सिबिलिटीज को पूरा करने में आज आपका पार्टनर आपकी मदद करेंगे। उनके साथ सहयोग से एक अच्छी शॉपिंग हो सकती है। सेहत के मामले में आप लकी हैं, लेकिन मानसिक तनाव तनाव थोड़ा बढ़ सकता है। योग, प्राणायाम और ध्यान करके दिन की शुरुआत करिए। वृषभ राशि, पुरानी शारीरिक और मानसिक बीमारी में आज कमी आ जाएगी। बुध आदित्य परिध योग के बनने से वर्क प्लेस पर आपके बेहतरीन मैनेजमेंट के कारण आपको अपने कार्यों में सफलता मिलेगी, जिसका मुख्य कारण आपका मैनेजमेंट और आपकी स्किल होगी। लगातार मिल रही सफलता के कारण व्यापारियों को आपसी प्रतिस्पर्धा की स्थिति से आज उभरना होगा। जितना हो सके खुद से प्रतिस्पर्धा करिए। जनरल हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आज आपको अवेयरनेस दिखानी पड़ेगी। टाइम को अपने हिसाब से तो मैनेज नहीं कर पाएँगे, लेकिन टाइम के हिसाब से आप मैनेज कर लीजिए अपने आप को। पेरेंट्स बच्चों के स्वभाव पर ध्यान दें, कहीं ऐसा नहीं कि वो अपना कमरा, अपना लैपटॉप, अपने मोबाइल में ही बिजी रहे, उनके साथ कम्युनिकेट करिए। गले की एलर्जी या फिर कोई समस्या आपकी स्किन की आ सकती है, ध्यान रखिएगा। बात करते हैं मिथुन राशि की। आकस्मिक धन लाभ, अचानक से किसी से मेल मुलाकात आपको बड़ा लाभ दे सकती है। वर्क प्लेस पर ऑफिस के काम को पूरा करने के लिए मेहनत के साथ टाइम को भी मैनेज करना होगा। बुध आदित्य परिध और शिव योग के बनने से बिजनेस पर्सन काफी समय से अगर कोई इन्वेस्टमेंट या कोई मीटिंग की प्लानिंग कर रहे थे तो उनके लिए आज का दिन शानदार है। प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करना और शेयर बाजार, वायदा बाजार, जमीन में इन्वेस्टमेंट करना उत्तम रहेगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज ईर्ष्या का भाव रहेगा, जेलस रहेगी, दूसरों को देखकर मन में घृणा का भाव आ जाएगा, तो इससे बचिए।
अपनी समझ और हंसमुख स्वभाव से लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर आज प्रफुल्लित होने वाले, खुश हो जाएँगे। खान पान के मामले में सात्विक भोजन, अच्छा म्यूजिक और साथ में योग प्राणायाम दिनचर्या को दिनचर्या में शामिल करिए, आपका दिन बन जाएगा। कर्क राशि, परिवार पर ध्यान दीजिए, सुख सुविधाओं पर ध्यान दीजिए और आप परिवार को कितना वक्त देते हैं इस पर भी थोड़ा ध्यान लगाइए। वर्क प्लेस पर टारगेट बेस्ड वर्क करते हैं, उन्हें फोन के माध्यम से ही अपने नेटवर्क को एक्टिव रखने का प्रयास करना होगा। ग्रैंड दोष के बनने से बिजनेस रिलेटेड कोई भी फैसला लेने में जल्दीबाजी न करें। अनुभवी और बड़े बुजुर्गों के सलाह के बिना, विचार विमर्श के बिना कोई काम करना नुकसान दे सकता है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, सब्जेक्ट की बारीकियों को समझिए, कठिनाई जरूर आएगी, लेकिन आप धीरे धीरे सही प्रयास करेंगे तो आपको कोई टीचर, कोच, मेंटोर मदद करवा सकता है। ज्ञान से बड़ा, मेरे प्रिय साथियों, ज्ञान से बड़ा कोई दान नहीं और गुरु से बड़ा कोई दानी नहीं। लव पार्ट और लाइफ पार्टनर के साथ वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, इसलिए शांत और मौन रहें। मस्कुलर पेन आपको परेशान कर सकता है। सिंह राशि, दोस्तों और रिश्तेदारों से मदद मिलेगी या किसी मदद करने का मौका मिलेगा। वर्क प्लेस पर ऑफिस की ओर से दिए गए प्रोजेक्ट को समय पर कंप्लीट करने के लिए टीम की मदद लेनी होगी। बिजनेस में मिल रही सफलता से बिजनेस और आप दोनों का नाम प्रसिद्ध होगा, जिससे मन प्रसन्नचित रहेगा। साथ ही अगर कोई नया आउटलेट खोलना है, बिजनेस में नए लोगों को जोड़ना, नई टेक्नोलॉजी जोड़नी है, कोई मशीन खरीदनी है, सुबह सात से नौ और शाम को सवा पांच से सवा छह के बीच में करिए। न्यू जनरेशन का मन यदि किसी काम को करने में स्थिर नहीं हो रहा है तो अपने काम में थोड़ा सा ध्यान ज्यादा लगाना होगा। घर परिवार में यदि कोई मदद के लिए आते हैं तो उसकी मदद जरूर करें, निराश न हो। कब्ज की दिक्कत के साथ साथ मुंह में छाले भी आपको परेशान कर सकते हैं। कन्या राशि, फाइनेंशियल प्रॉब्लम आज सॉल्व होगी और कहीं न कहीं से पैसा आकर आपकी गाड़ी आगे बढ़ जाएगी। बुध आदित्य शिव और परिध योग के बनने से वर्क प्लेस पर आपकी बेहतर वर्किंग एफिशिएंसी, ड्रेसिंग सेंस, बात करने का अंदाज, नए प्रोजेक्ट टेंडर ऑर्डर पर आपको मौके मिल सकते हैं। बिजनेस पर्सन को अपने काम को कंप्लीट करने के लिए अपने नेटवर्क को एक्टिव करना होगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, मन और बुद्धि का ठीक तालमेल रखना चाहिए। ऐसा करना आपको सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करेगा। घर की जरूरतमंद चीजों को खरीदने के लिए एक लिस्ट बनाएं और प्रॉपर प्लानिंग करेंगे शॉपिंग की तो आपकी शॉपिंग सस्ते में भी हो सकती है और पैसा बचा सकते हैं। सेहत के मामले में आज फिजिकल तो ठीक है, लेकिन मेंटली थोड़ा डिस्टर्ब रहेंगे, इसलिए हंसते खेलते रहिए। आज मेरे प्रिय साथियों, किसी नए व्यक्ति से मुलाकात करने का शाम को मौका मिल सकता है। आइए छह राशि के बाद अब मैजिकल न्यूमरोलॉजी में बात करते हैं कि अगर आपकी डेट, मंथ और ईयर तीनों को टोटल करने से एंड में टोटल अगर चार आती है तो आपका भाग्य अंक चार होगा। ऐसे लोगों को जो रोग होते हैं उसे नोट कर लीजिए। एक तो लंग्स की तकलीफ होती है, फेफड़ों की तकलीफ होती है और कहीं ना कहीं स्नायु निर्बलता और सर्दी जुकाम जल्दी हो जाना, आज सीने में कमजोरी और यूरिन की तकलीफ हो सकती है, कब्ज और जुकाम बहुत जल्दी होते हैं, पाइल्स की इससे बीमारी होती है, ख्याल रखिएगा। बात करते हैं तुला राशि की। आत्मसम्मान और विश्वास बढ़ेगा, जिससे आपका दिन अच्छे ढंग से गुजरेगा। वर्क प्लेस पर जो लोग लेडीज गारमेंट का बिजनेस करते हैं, स्पा सैलून, जिम चलाते हैं, food and beverages, hotel, restaurant का काम करते हैं, उनको आज अपने एम्प्लॉयज के साथ बहस नहीं करनी चाहिए, उनसे कुछ गुर सीखने चाहिए, सिखाने चाहिए, मोटिवेट करने का काम करना चाहिए। बिजनेस को अति आत्मविश्वास नुकसान दे सकता है, इसलिए प्रयास करिए आफ्टर सेल सर्विस बेटर करिए। जनरल हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम, आज मन के अनुसार काम होगा और मन सकारात्मक विचारों से रहे, इसके लिए अच्छी किताबें पढ़िए, अच्छी बातें करिए। आज मूड स्विंग होने वाला है। जो लोग फैमिली मेंबर्स हैं उनके लिए बात कर रहा हूं, तो अच्छा डिनर करिए, लंच करिए, सब लोग बैठकर बात करिए। जो डायबिटिक पेशेंट है, हार्ट के मरीज हैं, उन लोगों के लिए आज का दिन बहुत ध्यान रखने वाला है। मेरे प्रिय साथियों, वृश्चिक राशि बात करते हैं। नए संबंध और नए संपर्क आपको हानि दे सकते हैं, इसलिए जिससे बात करें, जिससे मिले जुले, कोई डील करते हैं, समझदारी से करें। वर्क प्लेस पर आप अपने work related important document, valuable चीजों को संभाल के रखिए। ग्रहण दोष के बनने से समय अनुकूल न होने पर बिजनेस पर्सन को नुकसान हो सकता है। धीरज, धैर्य, संयम रखना पड़ेगा। नए आर्थिक विकल्प, फाइनेंशियल विकल्प आपको तलाशने होंगे। न्यू जनरेशन पर भरोसा आज फैमिली का जरूर रहेगा। नई रेस्पॉन्सिबिलिटीज बच्चों को सौंपी जाएगी और आप उम्मीद पर खरा उतरने का प्रयास जरूर करिएगा। घर के छोटे बच्चों का विशेष ध्यान दें, खेलते समय उन्हें चोट लगने की आशंका है और सीढ़ियां चढ़ते उतरते समय आपको बहुत ख्याल रखना पड़ेगा। बात करते हैं धनु राशि की। आज आपका प्रॉफिट कैसे बढ़े, सेविंग कैसे बने, खर्चे और कर्जे कैसे कम हो, इस पर एटलीस्ट विचार तो करिए। वर्क प्लेस पर आप अपना काम समय से पहले कंप्लीट करने के लिए डेडलाइन तय करिए। नौकरी हो या बिजनेस हो, स्मार्ट वर्क ही आपको आगे रखेगा। बिजनेस पर्सन कोई नया सौदा करने जा रहे हैं, नया इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, प्रॉपर रिसर्च और देन डेवलपमेंट आपको उस सौदे में लाभ ज्यादा देंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, मन अकारण ही इधर उधर भागेगा, जिस कारण आपका आज स्टडी में मन नहीं लगेगा और प्यार, इश्क, मोहब्बत सोशल मीडिया में कहीं ना कहीं आप ज्यादा इन्वॉल्व होंगे। मेरे प्रिय साथियों, आज कई बार हम इल्यूजन रहते हैं, एक अलग ही दुनिया में रहते हैं, इसलिए धरती पर आ जाएं और धरती से जुड़कर रहिए। अपने माता जी के आशीर्वाद से दिन की शुरुआत करिए। स्वास्थ्य तो ठीक है, लेकिन ट्रैवल में बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। बात करते हैं मकर राशि की। राजनीतिक उन्नति होना, गवर्नमेंट रिलेटेड आपके काम आगे बढ़ सकते हैं, इसलिए गवर्नमेंट ऑफिशियल से बातचीत करिए। वर्क प्लेस पर दिन आपके लिए बहुत अच्छा है, इसमें आप नया और एक्स्ट्रा एडवांस में काम कर सकते हैं। लाभकारी आपके आज सौदे होने वाले हैं। पर्टिकुलर किसी खास प्रोडक्ट की बिक्री के लिए आपको ध्यान देना चाहिए। ट्रैवल को प्लान करोगे तो बिजनेस विद प्लेजर होगा और घाटे की भरपाई हो सकती है। परिवार में लोगों के बीच अकेलापन आप महसूस करेंगे। अच्छा म्यूजिक और परिवार में बातचीत करने की कोशिश करिए। पॉलिटिशियन को आने वाले चुनाव या फिर किसी स्पेशल काम के लिए नई जिम्मेदारी दी जा सकती है। जी जान से जुड़ जाएं। भाई बहन और परिवार के साथ आज शाम को एक डिनर या गेट टुगेदर का प्लान हो सकता है। बात करते हैं कुंभ राशि की। सोशल लाइफ अच्छी रहेगी, सोशल नेटवर्क बढ़ेगा और समाज, परिवार, गली मोहल्ले में आपकी इज्जत बढ़ेगी। बुधादित्य, शिव और परीद योग के बनने से नई जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपका सिलेक्शन भी हो सकता है। बिजनेस लोन लेना है या प्राइवेट को लोन लेना है तो उसके लिए आज कवायद तेज कर दीजिए। मार्केट में आपकी छवि को खराब करने की कोशिश करें, आप ऐसे लोगों को पहचानिए।
जो टीचर, कोच, मेंटोर है वो अपने स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स को आज बड़ा अच्छा गुर सिखा सकते हैं। अच्छा म्यूजिक आपको लाभ देगा, लेकिन नशा हानि देगा। फैमिली में विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है, इसलिए आपको हर हाल में इससे बचने की कोशिश करनी चाहिए। अपने मेंटल और फिजिकल हेल्थ पर ध्यान दीजिए। आइए बात करते हैं मीन राशि की। यात्रा में तकलीफ आ सकती है, मत करिए, छोटी कर दीजिए, किसी और को भेज दीजिए। ग्रहण दोष के बनने से घबराहट, बेचैनी, डर और चिंता रहेगी। वर्क प्लेस पर आपका काम सीनियर और बॉस को पसंद नहीं आएगा, क्योंकि काम में परफेक्शन नहीं रहेगा और जिस वजह से आपको दोबारा करना पड़ सकता है, टाइम भी वेस्ट होगा। इसलिए हर काम को खुश रहकर करिए। बिजनेस पर्सन्स को कस्टमर की पसंद और नापसंद अगर ध्यान रहेगी तो आपका बिजनेस अच्छा चलेगा। आफ्टर सेल सर्विस अच्छी करिएगा। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने लक्ष्य को पहचानिए, करियर की दिशा तय करिए, आगे बढ़ेंगे। साफ सफाई का ख्याल रखिए। फ्रेंड्स, रिलेटिव के साथ सरप्राइज कोई पार्टी हो सकती है। बढ़ता वजन आपको तकलीफ दे सकता है, इसलिए चाय कम से कम पिए, वरना गैस, एसिडिटी, कब्ज और जलन परेशान करेगी। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में बात करते हैं कि अगर सूर्य आपकी कुंडली में नाइन्थ हाउस में है तो वह शुभ और आपको भाग्यशाली बना सकता है। अच्छे स्वभाव वाला और पारिवारिक जीवन को जीने वाला और हर एक की मदद करने वाला इंसान बनाता है। ऐसे लोगों का भाग्य उदय 28वें और 34वें वर्ष में होता है। सूर्य अगर शुभ न है, नीच राशि के ग्रहण दोष या चांडाल दोष के में ग्रसित है, तो ऐसा व्यक्ति अपने ही परिवार से ठगा जाता है और सरकार से दंड मिलता है, लीगल कॉम्प्लिकेशन होते हैं, मनी लॉसेज होते हैं, हर काम ढीले होता है, बनते काम बल्कि बिगड़ते भी हैं। चेक करिए आपकी कुंडली में सूर्यदेव कहां विराजमान। और वैसे आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ में किसी समस्या से ग्रसित हैं तो मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। 19 वर्ष के बाद 4 जुलाई से 31 अगस्त तक श्रावण मास रहेंगे। 2 श्रावण है और 8 सोमवार है। आप अपने जीवन में क्या चाहते हैं? आप रोग मुक्त हो जाएं, मानसिक और शारीरिक रूप से आपको कोई कष्ट ना मिले, परिवार सहित सुख शांति और समृद्धि के साथ जीवन जिए। आप जो भी कर्म करते हैं उसमें आपको विजय मिले, सिद्धि प्राप्त हो, घर में धन और अन्न की कमी न रहे। इसके लिए विशेष रूप से आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों ने शिव रक्षा कवच का निर्माण किया है। इसे आप भी प्राप्त कर सकते हैं। प्राप्त करने के लिए अपना नाम, माता पिता का नाम, अपना गोत्र हमें भेज दीजिए। हम आपके नाम से इसे सिद्ध करके आपको भेज देंगे। जब प्राप्त हो तभी इसे धारण कर लीजिए। आपकी सुरक्षा होगी और आपके अपनों की भी सुरक्षा होगी।